शिमारू के नई वडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें सबके दिल में जगा बनाना ने काता ना में कि हम सबके रजामंदी से शादी करेंगे तो फिर अब क्या रुपेश भिया पंकुड़े भूआ सही कहरी है आपको ऐसे दादा जी को बिना बताए नहीं शादी करनी चीए दादा जी को भी कितना बुरा अलगेगा और ताओ जी को भी हमारी कसम खाओ रुपेश क्या चल रहा है रुपेश क्योंकि जिस रुपेश से हम प्यार करते हैं अला परवान ही हो सकता नहीं हमने वान सकते हैं कि हमारी बेटी इस तरह का काम करेगी पापुजी आप परिसान मत हो यह हम जानते हैं कि पंखुरी ऐसा कभी नहीं कर सकते वो तो बहुत भोली है और उसे हमेशा से अपने भाईयों की और इस अवेली की इजद का ख्याल था वो नहीं करेगी ऐसा उसे किसी ने बहलाया फुसलाया है किस ने फुसलाया उसको श्रवनी आखिर बेटी किसकी है और हमें लगता ये केसफ भी मिला है उसके साथ जूट जूट बोल रही है आप सरा सर जूट अधर भावी हम चुपचाप खड़े इस का मतलब यह नहीं कि आप कुछ भी बोलती जाएंगी पंगूरी कोई चुटी बच्ची नहीं है जो हमारी आठ साल की बच्ची उसे बहला देगी और रह गई बात हमारी तो भला हम ऐसा क्यों करेंगे जब से इस हवेली में हम वापस आये हैं तब से हमने किसी से बात नहीं किये चुप हजाओ तुम तुम भी हमें बचाने के लिए खुद को दाओ पर लगाया तुम भेश पागल हो गहे हो क्या अभू तुम्हारे लिए एक बार नहीं सो बार ऐसा करेंगे ठीक है लेलो बदला लेकिन पंकुडी नहीं हम चुकाएंगे कीमत जान के बदले चान और खुद के बदले खुद हमारे पयार को ना यहाँ पर कोई समझने वाला है नहीं हर कोई हमारे जासा नहीं है यहां से निकल के बाग जाएए उपम घरों के लेकर तुम्ने हमें बताया क्यों ही कुछ भी? क्या बताते तुम्हे सोचना तो यह है कि चंदरा थाई जी अम सब के पीछ में क्यों कुछ रही है? उन्हें सब पता है लेकिन हमें भी कुछ समझ नहीं आ रहा है हमसे उनोंने कहा कि वो सब समाल लेंगी लेकिन ये की शर्थ पर कि हमें आज रात ही यहां से भाग दाना चाहिए आज ही हम दोनों को शादी कर लेना चाहिए और यहां से चले जाना चाहिए बरना तुम मुश्किल में आ जाओंगी पंगुणी हमारा विश्वास करो हम कभी नहीं चाहते था ऐसा हो लेकिन जब उन्होंने कहा कि बात बिगड़ जाएगी तो हम तुमारे गले रिस्क नहीं लेना चाहते था सुपेश पिया आपको ने लगता कि इस सारी उनकी चाहल है मतलब उन्होंने आपसे कहा कि आप पंखुडी भुवासे भाग कर शादी कर लो और जब आपने पंखुडी भुवा को बुलाया तब उन्होंने हमें आपके पीछे भीज़ दिया लेकिन इससे उन्हें क्या मिलेगा अगर ये सब भानुताओ जी ने सुन लिया तो देखा बाबुझे देखा आपू केसफ के इस घर में आने से कैसा सब पूरा घर बिखर गया अठ साल पहले भी इसने इस हवैली की इजट दुबाई थी और अपनी बहन का इस्तिमाल कर रहा है और आठ साल पहले जो हुआ वो तो हमने बचा लिया तब तो इस इस इजट को वैसे ही समेट के रखा लेकिन अब क्या बात लड़की की है और लड़की की इजट की बात ना आख के जैसे पहलती है खल सुपा तक पुरी बिरादरी में पहल जाएगे सब को पता चल जाएगा कि पंखुरी भाग गई है और भी एक पावरची के जाथ और एक बर मान मर्यादा और इजट पे दाग लग जाए ना तो सग्यो जी का पानी भी लिख राएंगे ना उस दाग को दो नहीं सकते पंखोडी का फोन आ रहा है वो भी हमारे फोन पे अगर उसने हमें फोन किया है तो उसका मतलब जरूर कोई जरूरी बात होगी पेश तुम शायद सही कह रहे हो शायद यह एक सही रास्ता है पर इतना बड़ा कदम उठाना पर बहुत सादा घबराहत हो रही है एक बात तो तेय है इसके बाद सवेली के दर्वाजे मर्ले हमेशा हमेशा के लिए बंदो जाएंगे ऐसे ही जैसे केशव भाया के साथ हुआ था आठ साथ पहले हाँ बिलकुल पर वो ब्लैक मिलर भी तो है चंदरा भाभी ने बहले ही कहा था कि वो सब कुछ समाल लेंगी लेकिन पंकुडी अगर उन्होंने कुछ नहीं समाला तो अगर भाया हमें पुलीस से बचा भी ले तो गुस्से से हमें कौन बचाएगा और कहीं गुस्से में आके उन्होंने मारी शादी विरेन से करा दी तो नहीं हम यह नहीं कर सकते हैं पेटा तुम बट छोटी हो भी हमारी मजबूरी तुम नहीं समझोगी माना के हम छोटे माना के हमें कुछ कुछ बते समझने आती लेकिन हाँ आप जो करने जा रहे है वो बहुत गलत है एही श्रबनी बेटा तुम तुम रुपेश को गलत समझ रही हो तो हमारे लिए जान तक देने को तयार था तर आज हालात बहुत अलगें पानू हम कह रहे ना पुलिस को फोन लगाओ पुलिस को फोन लगाए और क्या कहें पुलिस से के घर की जवान बेटी जवान बहन भाग गई यह कहें ऐसा कुछ नहीं है वो सकता दोनों बचिया किसी मुसीबत में हो हूँ नहीं बाबोजी कोई मुसीबत में नहीं है आप सच को जुटला नहीं सकते कह मतलब? मतलब आप ही पूछले जब बाबोजी अपनी लाडली बहुस है कहा गया इसका पती यहीं तो था अभी अब कहिए बाबोजी अब भी आप यही कहेंगे कि इसा नहीं हो सकता बाहू केशव कहा है बाबोजी वो बाबोजी यह आपका भरुसा कभी नहीं तोड़ेंगी और नहीं हमारा किसे बेवकूफ बना रही हो नेत्रा सत सच कहो कि शादी कराने गया है मासूम श्रवणी का होसलों भरा सफर देखने के लिए अभी अपने टीवी पर लगाए शिमारू उमंग क्या भर्ञवी